आप देख रहे हैं live India har pal. झारखंड की राजनीति से इस वक्त बहुत बड़ी खबर सामने निकलकर जो हुआ आ रही है और आपको बता दें कि झारखंड में एक बार फिर से झारखंड विधानसभा चुनाव जो है वो एक बार फिर से उपचुनाव जो है वो झारखंड में होना तय लगभग माना ये जा रहा है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि मांडू से नवनिर्वाचित विधायक जो है निर्मल महतो, उन्होंने कहा है कि हमारे गुरु आदर्श सुदेश महतो के लिए हम ये सीट जो है वो छोड़ेंगे, सुदेश महतो जो है वो यहाँ से चुनाव लड़ेंगे। आपको बता रहे कल जो झारखंड चुनाव का जिस तरह से जनादेश आया उसमें आजसू को एक भी सीटें जो है वो नहीं मिली। हालांकि एक सीट जो है वो बहुत कम मार्जिन से मांडू विधानसभा सीट से आजसू को जीत मिली है। उसको लेकर निर्मल महतो ने कहा है कि हम ये सीट को यहां से रिजाइन देंगे, जल्द ही सुदेश महतो से मिलकर वो सीट को हम रिजाइन देने के बाद आग्रह करें कि सुदेश महतो जो आजसू सुप्रीमो है वो यहां से चुनाव लड़े। पहले आप ये बाइट को सुनिए कि क्या कह रहे हैं निर्मल महतो चुनाव जीतने के बाद।
तो चंद्र प्रकाश चौधरी बीजेपी आंसू के तमाम नेता और मांडू विधानसभा के एक एक लोगों को देता हूं, लेकिन मैं स्वेच्छा से मांडू विधानसभा को सुदेश महतो जी के लिए ये सीट छोड़ने के लिए हम तैयार हैं और सुदेश महतो जी से मिलकर हम जल्दी ही रिजाइन भी देंगे और हम आग्रह करेंगे तमाम कार्यकर्ता लोग से कि चुनाव की तैयारी करें और माननीय सुदेश महतो जी को मांडू से हम लोग विधायक बनाकर विधानसभा में वहां पे सुदेश जी का गूंज,
जिंदाबाद जिंदाबाद।
सुदेश महतो जी का गूंज गूंजना चाहिए। और आप लोग मालूम है कि सुदेश जी जो बात उठाते हैं विधानसभा में लोगों को निचले स्तर पर उज्जवल समस्या के लिए शायद कोई भी नेता नहीं उठाता है। हाँ, हारना जीतना अलग बात है, लेकिन जो सही बात को उठाने वाला नेता चाहिए। हमारे नेता सुदेश महतो थे, हैं और जीवन भर रहेंगे। और सुदेश महतो से बड़ा नेता झारखंड में पैदा नहीं हुआ है, न जीवन में पैदा होगा। धन्यवाद।
है अपने जीत के बाद अपने समर्थकों से कह रहे हैं कि आप लोग जो हैं धैर्य बनाए रखें, हम जल्द ही सुदेश महतो से मिलकर जो है अपना रिजाइन जो है वो देंगे। क्या अगर वो सच में वहां से रिजाइन देते हैं तो फिर से आजसू जो है वहां पर फाइट करेगी। हालांकि आपको बता दें कांग्रेस के जो प्रत्याशी थे जयप्रकाश भाई पटेल, वो कम ही मार्जिन से वहां पर जो है वो चुनाव जो है वो हारे थे, मात्र 231 वोटों का अंतर था। तो वहीं जयराम महतो की पार्टी भी जो 20,000 वोटों से मात्र पीछे रह गई थी। अगर वहां पर विधानसभा का चुनाव का फिर से उपचुनाव होता है तो देखना होगा कि वहां मुकाबला इस बार किस तरह से होता है। हालांकि जिस तरह से आजसू जो है वहां पर जो विधानसभा के सीटें जीती है, उनको काफी कड़ा मुकाबला जो है वो कांटे की टक्कर जो है वहां पर देखने को मिली थी। लेकिन अगर आजसू जो अपना एक सीट जो है जिस तरह से झारखंड विधानसभा चुनाव में जीत कर आई है, क्या वो भी सीट आजसू जो है गंवाना चाहती है? अगर वहां से आजसू सुप्रीमो सुदेश महतो लड़ते हैं, हालांकि सुदेश महतो सिल्ली से जो है वो विधानसभा चुनाव लड़े थे, लेकिन उनको जेएमएम के जो उम्मीदवार थे अमित महतो, उनसे उनको हार का सामना करना पड़ा था। क्या अगर सुदेश महतो वहां पर से चुनाव लड़ते हैं तो क्या वहां पर से वो जीतने में सफल रह पाएंगे? अपनी जो एक सीट जो विधानसभा में जो जनता ने उनको आशीर्वाद देकर विधानसभा भेजा, क्या वो सीट बचाने में सफल हो पाएंगे? इसके लिए तो आपको इंतजार करना पड़ेगा। हालांकि अभी तक ये स्पष्ट नहीं है कब तक वो जो है इस्तीफा देते हैं, तो कब तक वो देते हैं। हालांकि वो साफ तौर पर यह कह रहे हैं कि हम जो है अपने सुप्रीमो आदरणीय सुदेश कुमार महतो के लिए ये सीट जो है वो छोड़ने का वो निर्णय ले चुके हैं। इसके लिए इंतजार करना हो कि अगर वो सीट छोड़ते हैं तो कब तक छोड़ते हैं, और फिलहाल उपचुनाव का वो डेट जो है झारखंड विधानसभा में कब तक आता है। इसी तमाम जानकारियों के लिए आप हमारे साथ बने रहे। लेकिन इसके बाद जो खबरें लेकर आएंगे हमारे वरिष्ठ सहयोगी संजय जो है वो खबरें लेकर आएंगे। अच्छा, एक आपको बता दें कि हमारे वरिष्ठ सहयोगी रेखा मिश्रा जो है इस पर तमाम जो है अपडेट देंगे। रेखा, क्या अगर वहां पर उपचुनाव होते हैं तो आजसू के लिए कितने राह आसान होगी?
राह बिल्कुल भी आसान नहीं होगी रत्नेश, चूंकि जो जीत का मार्जिन है वो कितना है, 200, मुझे लगता है कुछ मार्जिन है जिससे 231, अब 231 सीट, 231 वोट से वो जीते हैं और अब वो सोच रहे हैं कि वो सीट को सुदेश महतो को दे देंगे, छोड़ देंगे और फिर सुदेश महतो वहाँ जीत जाएंगे।
231।
तो ये बहुत ही मुझे लगता है कि गलत डिसीजन होगा। हालांकि ये अभी निर्मल महतो ने अपनी ओर से ये बातें कही है, लेकिन सुदेश महतो की ओर से अभी तक इस पर कुछ कहा नहीं गया है। देखिए, ये जो चुनाव अभी झारखंड में हुआ है यह बीजेपी और एनडीए के लिए बेहद ही शर्मनाक चुनाव है। इसलिए ये शर्मनाक है चूंकि बीजेपी 2019 से भी खराब प्रदर्शन इस बार बीजेपी ने इस चुनाव में किया है। अपनी कई सारी विधायकों को गवा चुकी है बीजेपी, यानी कि अपनी जीती हुई सीटों को भी वो गवा चुकी है। और सबसे बड़ा दुर्भाग्य है देवघर का, देवघर के विधायक जो है वो चुनाव हार गए और आरजेडी के विधायक वहां से जीत हासिल की है। यानी कि आपने जो है वो अपने प्रतिद्वंदियों को इतना छोटा समझ लिया, इतना कमजोर समझ लिया कि वो आपके ऊपर ताकतवर और हावी हो गए और आपको इस चुनाव में ऐसी पटखनी दी है कि अभी आपको 5 साल और वक्त लगेगा। कई राजनीतिक जानकार तो ये भी कह रहे हैं कि भाजपा को झारखंड में आने में 10 साल और इंतजार करना होगा। हालांकि भाजपा इसे जो है वो कवर अप करने की कोशिश करेगी, चूंकि महाराष्ट्र में भी जब लोकसभा का चुनाव हुआ था उस दौरान बीजेपी और उनकी सहयोगियों ने काफी खराब प्रदर्शन किया था, लेकिन उस चुनाव के बाद देवेंद्र फडणवीस ने इस्तीफे का ऐलान किया था और कहा था कि मुझे इस्तीफा देने दिया जाए ताकि मैं संगठन की मजबूती के लिए काम कर सकूं। और उसके बाद उन्होंने जो संगठन को मजबूती के लिए काम किया उसका परिणाम सबके सामने है। कल महाराष्ट्र में झारखंड की जो, चूंकि हम बात मांडू विधानसभा की कर रहे हैं, मांडू एक ऐसी विधानसभा की सीट है जहां पर अगर दोबारा उपचुनाव होता है तो आजसू के लिए मुश्किल है। गलती से आजसू इस सीट पर जीती है, आप ये भी समझिए, चूंकि जयराम ने काफी ज्यादा नुकसान पहुंचाया है जेएलकेएम ने इस सीट पर, कांटे की टक्कर थी और मुख्य मुकाबला हालांकि इन्हीं में था, आजसू में था और कांग्रेस पार्टी में था, लेकिन जेपी भाई पटेल जो है,
लेकिन रेखा, यहाँ पे मुख्य मुकाबला के साथ साथ जयराम महतो की पार्टी थी, वो भी बहुत अच्छे मत लाए थे, मात्र 20,000 वोटों से पीछे रह गए थे।
वही मैं आपको बता रही हूँ कि काफी कम वोटों से पीछे रह गए थे। और अभी आप सोचिए कि अगर डुमरी में जीत के बाद जयराम महतो जिस तरीके से संगठन को मजबूत करने में लग गए हैं, लोगों के बीच, अग्निवीरों के बीच उन्होंने बैठ करके एक अपना वीडियो भी बनाया है और उनकी समस्या सुन रहे हैं। अगर इस तरीके से वो काम करने लगे तो रामगढ़ में मांडू की जनता भी एक बार सोचेगी कि जेएलकेएम को यहाँ मौका दिया जाए। यानी कि बीजेपी का पूरा खेल बिगाड़ने में अगर किसी पार्टी ने सबसे बड़ी भूमिका निभाई है तो वो भाजपा तो है ही, भाजपा का अंदरूनी कलह तो है ही, लेकिन जेएलकेएम है जिसने सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया है आजसू को और बीजेपी को भी। और आजसू से बदला लेते लेते वो बदला एनडीए के साथ होते होते बीजेपी तक पहुंच गया और यही रहा कि इसकी वजह से ये सारी तस्वीरें जो है वो सामने आ रही है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि अगर निर्मल महतो जो एक सीट आजसू की लेकर के आए हैं, अगर उस सीट को वो सुदेश महतो के लिए छोड़ते हैं तो मुझे लगता है कि इस सीट पर जो एक सीट मिली है वो भी आजसू के हाथ से चली जाएगी। कम से कम एक विधायक के साथ आजसू पार्टी का मतलब कुछ जनाधार तो बच रहा है, क्योंकि 2014 में भी ऐसा हुआ था।
न्यू रखा हुआ।
हाँ बिल्कुल, 2014 में भी गोमिया लंबोदर महतो जीत कर आए थे और एक सीट ही थी, उस समय सुदेश महतो भी हारे हुए थे। तो सुदेश महतो और उनकी पार्टी आजसू के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है जब उनकी पार्टी ने इतना खराब प्रदर्शन किया हो। लेकिन मुख्य भूमिका में हमेशा से राज्य में रहे हैं, लेकिन राज्य की जनता को कई सारी उम्मीदें हैं उनसे, जो उस उम्मीदों को उन्होंने पूरा नहीं किया है। लेकिन अगर निर्मल महतो इस्तीफा देते हैं और इस सीट पर फिर से चुनाव होता है तो ये फिर आजसू के लिए मुश्किल हो जाएगा। रत्नेश।
चलिए, बहुत बड़ी बात रेखा आपने कही कि आजसू के लिए मुश्किल हो गया। आजसू के लिए कोई बहुत बड़ी बात ही और नई बात नहीं है। जिस तरह से आजसू लगातार जिस तरह से विधानसभा चुनाव में प्रदर्शन करती है, हालांकि आजसू एक सीटों वाली विधानसभा सीट जो है, जिस तरह से आजसू जो है लबूतर महतो जो है 2014 के विधानसभा चुनाव में एक सीट जीतकर विधानसभा पहुंचे थे, उसके बाद भी लगातार जिस तरह से संघर्ष जो है आजसू पार्टी लगातार की, उसके 1 से 2 हुई, लेकिन इस बार फिर से जनता जो है उनको एक सीट पर ला दी और वो भी सीट आजसू अगर वो छोड़ती है मांडू विधानसभा से तो वो भी एक सीट जो है आजसू के हाथ से निकलते हुए दिख रही। जिस तरह से कड़ा मुकाबला जो है वो मांडू विधानसभा में इस बार देखने को मिला था। लेकिन क्या अगर आजसू छोड़ती है तो क्या आजसू जो है, आजसू के सुप्रीमो वहां से चुनाव लड़ते हैं तो अपनी सीट बचाने में सफल रह पाएंगे या फिर वहां से जयप्रकाश भाई पटेल जो है वहां से जीतकर विधानसभा पहुंचते हैं। हालांकि इस पर जो है अपडेट जैसे ही आता है, कब तक वो इस्तीफा देते हैं या फिर नहीं देते हैं, तो फिर आपको जानकारी जो है वो हम साझा करेंगे live india harpal के माध्यम से। लेकिन इसके बाद जो खबरें लेकर आएंगे हमारे वरिष्ठ सहयोगी संजय जो है उस खबरें जो लेकर आएंगे, झारखंड की राजनीति से खबर लेकर आएंगे कि hemant soren की ताजपोशी कब है और कब है और कितने तारीख को ताजपोशी जो है कराई जाएगी और किन किन मंत्रियों को किन किन विभाग दिया जाएगा, उस पर हमारे सहयोगी जो है संजय आपसे रूबरू होंगे। तब तक के लिए आप देखते रहिए लाइव इंडिया हर पल। नमस्कार।